ओम शांति। आज 5 July 2021 के मधुर महावाक्य हैं और आज की मुरली में बाबा पुनः हम बच्चों को सावधान करते हैं और शिक्षाएं देते हैं कि बच्चे, इस दुनिया में तुम्हें फैशन नहीं करना है। कुछ दिन पूर्व भी बाबा की मुरली थी कि तुम बच्चों को इस दुनिया में कोई भी प्रकार के बाह्य श्रृंगार नहीं करने हैं। आज भी बाबा मुरली में हम बच्चों को पुनः सावधान कर रहे हैं। बाबा कहे ये दुनिया में जितना कोई फैशन करता है, अर्थात अपनी ओर कशिश करता है, भावार्थ कि अपनी ओर आकर्षित करता है, और जो आकर्षित कर लेता है तो नेचुरल है वो अनेक प्रकार की मुसीबतों में फंस जाते हैं। इसलिए बाबा कहे मैं तो तुम्हें ऐसी दुनिया में ले चलता हूं जहां नेचुरल ब्यूटी रहती है, नेचुरल सुंदरता रहती है। यहाँ तुम्हें अपने आप को सुंदर बनाने का प्रयत्न नहीं करना है, कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि बाबा जैसे बेहद का वैराग्य दिलाते हैं, साथ ही साथ बाबा कहे तुम वानप्रस्थ अवस्था में हो तो वानप्रस्थ अवस्था में सबको घर चलने का मैसेज देना है कि अभी हमें अपने घर चलना है। तो इस दुनिया के कोई भी प्रकार के आकर्षण की बातों में हमें जाना नहीं है। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, तुम्हें बाप समान सच्चा सच्चा पैगंबर व मैसेंजर बनना है। सबको घर चलने का मैसेज देना है। प्रश्न है, आजकल मनुष्य की बुद्धि सारा दिन किस तरफ भटकती है? उत्तर है, फैशन के तरफ। मनुष्य को कशिश करने के लिए अनेक प्रकार के फैशन करते हैं। यह फैशन चित्रों से ही सीखे हैं। समझते हैं पार्वती भी ऐसे फैशन करती थी, बाल आदि बनाती थी। बाबा कहते तुम बच्चों को इस पतित दुनिया में फैशन नहीं करनी है। तुम्हें तो मैं ऐसी दुनिया में ले चलता हूं जहां नेचुरल सुंदरता रहती है, फैशन की दरकार नहीं।
Aaj Ki मुरली का गीत है, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना। जब महिमा गाते हैं तो बुद्धि ऊपर चली जाती है। आत्मा ही बाप को कहती है, वही खेवैया है, पतित पावन है अथवा सच्चा सच्चा मैसेंजर है। बाप आकर आत्माओं को मैसेज देते हैं और जिसको मैसेंजर व पैगंबर कहते हैं, कोई छोटे व बड़े होते हैं। वास्तव में वह मैसेज व पैगाम देते नहीं है। जो धर्म पिताएं हैं, जो अपने धर्म की स्थापना करते हैं, अक्सर लोग उन्हें पैगंबर कहते हैं, मैसेंजर कहते हैं कि ईश्वर का मैसेज लेके आए। लेकिन बाबा कहे वो वास्तव में मैसेंजर या पैगंबर नहीं है। यह तो झूठी महिमा कर दी है। बच्चे समझते हैं सिवाय एक के इस मनुष्य सृष्टि पर और किसकी महिमा नहीं है, सिर्फ बाप की ही महिमा है। सबसे जास्ती महिमा इस दुनिया में किसकी है? इन लक्ष्मी नारायण की है, क्योंकि यह है नई दुनिया के मालिक। सो भी भारतवासी जानते हैं, दूसरे धर्म वाले तो उनको जानते भी नहीं। दुनिया वाले सिर्फ इतना जानते हैं कि भारत प्राचीन देश है, भारत में ही गॉड गॉडेस का राज्य था। कृष्ण को भी गॉड कह देते हैं, भारतवासी इन्हों को भगवान भगवती कहते हैं, परंतु ये किसको पता नहीं है कि ये भगवान भगवती सतयुग में राज्य करते हैं। भगवान ने गॉड गॉडेस का राज्य स्थापन किया, भगवान ने, परमात्मा ने गॉड गॉडेस का राज्य स्थापन किया। बुद्धि भी कहती है हम भगवान के बच्चे हैं तो हम भी भगवान भगवती होने चाहिए, सब एक के बच्चे हैं ना, परंतु भगवान भगवती कह नहीं सकते। है सभी एक ही परमात्मा के बच्चे, परंतु भगवान भगवती उन्हों को कह नहीं सकते। उन्हों को कहते हैं लक्ष्मी नारायण को, फिर भी भगवान भगवती नहीं कह सकते। बाबा कहे उन्हों को कहते हैं देवी देवताएं।
यह सब बातें बाप बैठ समझाते हैं। भारतवासी कहेंगे कि हम भारतवासी पहले नई दुनिया में थे, नई दुनिया को तो सब चाहते हैं। बापूजी भी नई दुनिया नया राम राज्य चाहते थे, परंतु राम राज्य का अर्थ बिल्कुल ही नहीं समझते। आजकल मनुष्य को अपना अहंकार कितना है। कलयुग में है पत्थर बुद्धि, सतयुग में है पारस बुद्धि, परंतु यह किसको समझ नहीं है कि हम पत्थर बुद्धि है। बाबा कहे ये किसको समझ नहीं है। भारत ही सतयुग में पारस बुद्धि था, अब भारत कलयुग में पत्थर बुद्धि है। मनुष्य तो इनको ही स्वर्ग समझते हैं। क्यों कहा पत्थर बुद्धि? क्योंकि बाबा कहे मनुष्य इनको ही स्वर्ग समझते हैं। कहेंगे स्वर्ग में विमान थे, बड़े बड़े महल थे, वह तो सब अभी है, इसीलिए समझते यही स्वर्ग। तो इस जैसा पत्थर बुद्धि और कोई नहीं। साइंस कितनी वृद्धि को पाई हुई है, कितना सुख है, फैशन आदि कितना है। बुद्धि सारा दिन फैशन पिछाड़ी ही रहती है। आर्टिफिशियल सुंदर बनने के लिए बाल आदि कैसे बनाते हैं, कितना खर्चा करते हैं। यह सब फैशन निकला है चित्रों से। हाँ, चित्र आदि देख देख करके अपने बाल भी ऐसे बनाते हैं। समझते हैं पार्वती मिसल हम बाल आदि बनाते हैं, ये सब कशिश करने के लिए ही बनाते हैं। सोचते हैं देवी देवताएं ऐसे करते थे, इसलिए हम भी ऐसे बाल बनाए। हाँ, कुछ समय पहले एक माता ने अपने पोते को कहा, ये क्या तुम लंबे लंबे बाल रख रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। तो पोते ने कहा कि दादी माँ, आप जिस कृष्ण की पूजा करते हो इसके बाल कितने लंबे, वो तो आपको कितना प-, अच्छा लगता है, कितना प्यारा लगता है। मैंने तो इसको देख करके अपने बाल ऐसे बनाए ताकि आपको मैं अच्छा लगूं। ये देखो, तो इसीलिए बाबा कहे समझते हैं पार्वती मिसल हम बाल आदि बनाते हैं, ये सब कशिश करने के लिए ही बनाते हैं। आगे पारसी लोगों की स्त्रियां मुंह पर काली जाली पहनती थी कि कोई देखकर आशिक न हो जाए। इसको कहा जाता है पतित दुनिया।
गाते भी हाँ, क्या गाते हैं? गाते हैं तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। परंतु ये किसको कहना चाहिए? माता पिता कौन है, किसको कहना चाहिए? माता पिता कौन है यह भी नहीं जानते। माता पिता ने जरूर वर्षा दिया होगा। बाप ने तुम बच्चों को सुख का वर्षा दिया था। कहते भी है बाबा हम तो आप बिगर और किसी से नहीं सुनेंगे। अभी तुम जानते हो शिव बाबा की महिमा गाई जाती है। ब्रह्मा की आत्मा भी खुद कहती है हम सो पावन थे अब पतित बने हैं। ब्रह्मा के बच्चे भी ऐसे कहेंगे। क्या कहेंगे? हम ब्रह्मा कुमार कुमारियां सो देवी देवता फिर चौरासी जन्मों के अंत में पतित बने हैं। जो नंबर वन पावन वह नंबर वन पतित। जैसे बाप वैसे बच्चे, हाँ, जैसे ब्रह्मा बाप वैसे बच्चे। ये खुद भी कहते हैं, ब्रह्मा बाबा खुद भी कहते हैं, शिव बाबा भी कहते हैं मैं आता हूं इनके बहुत जन्म के अंत में। जो पहले नंबर में पूज्य लक्ष्मी नारायण की डिनास्टी में थे, अब है संगम, तुम कलयुग में थे, अब संगम युगी बने हो। बाप संगम पर ही आते हैं। ड्रामा अनुसार बच्चे भी वृद्धि को पाते हैं। संगम युग पर धीरे धीरे सभी बच्चे भी वृद्धि को पाते हैं। अब बच्चों को ज्ञान तो मिला है, हम सो देवता थे, फिर क्षत्रिय वैश्य शूद्र बने हैं। सारे चक्र को अच्छी रीति तुम जानते हो। यह तो बहुत सहज है। हमने चौरासी जन्म लिए, कईयों की बुद्धि में यह भी नहीं बैठता है। स्टूडेंट में नंबरवार तो होते ही है। राइट से लेकर शुरू करते हैं, first class, second class, third class. बाबा कहे राइट से लेकर शुरू करते हैं, first class, second class, third class. बच्चियां खुद भी कहती है हमारी थर्ड क्लास बुद्धि है, हम किसको समझा नहीं सकती। दिल तो बहुत होती है, कहीं बच्चे मुख खुलता नहीं, चाहना बहुत रहती हम किसको समझाएं, लेकिन नहीं समझा सकती। तो वो बाबा से कहते हैं बाबा हम तो जैसे थर्ड क्लास बुद्धि है, हम किसको समझा नहीं सकते, दिल तो बहुत होती है परंतु बोल नहीं सकते। बाबा क्या करे?
यह हुआ, बाबा उसका उत्तर देते हैं कि क्यों ऐसा होता है। यह हुआ अपने कर्मों का हिसाब किताब। अगर मुख नहीं खुलता है तो बाबा कहे यह है अपने कर्मों का हिसाब किताब। अब बाप कहते हैं मैं तुमको कर्म अकर्म विकर्म की गति का ज्ञान सुनाता हूँ। कर्म करना है यह तो तुम बच्चे जानते हो। थर्ड क्लास बुद्धि वाले इन बातों को समझ न सके। यह है ही रावण राज्य, परंतु यह किसको पता नहीं है। रावण राज्य में मनुष्य तो विकर्म ही करेंगे तो नीचे ही गिरेंगे। गुरु किया ही जाता है दुख की दुनिया में, सदगति के लिए ही गुरु करते हैं कि मुक्ति में ले जाएं। वह है निर्वाण धाम, वाणी से परे स्थान। मनुष्य अपने को वानप्रस्थी कहते हैं, वह तो कहने मात्र है। वानप्रस्थियों की भी सभा होती है। सब कुछ मिलकायत आदि बच्चों को देकर गुरु के पास जाकर बैठते हैं। खान पान आदि तो जरूर बच्चे ही देंगे, परंतु वानप्रस्थ का अर्थ कोई भी नहीं समझते हैं। दुनिया में वानप्रस्थ किसको कहा जाता है, बाबा कहे ये भी अर्थ कोई नहीं समझते हैं। किसी की बुद्धि में ये नहीं आता कि वानप्रस्थ माना क्या। अब बाबा इसका अर्थ बताते हैं। किसी की बुद्धि में ये नहीं आता कि हमको निर्वाण धाम में जाना है। वानप्रस्थ माना वाणी से परे निर्वाण धाम में जाना है, अपने घर में जाना है। वह कोई घर नहीं समझते हैं, वह तो समझते हैं ज्योति ज्योत में समा जाएंगे। निर्वाण धाम तो रहने का स्थान है। आगे साठ वर्ष के बाद वानप्रस्थ लेते थे, यह जैसे कि कायदा था। अभी भी ऐसे करते हैं। अब तुम समझा सकते हो कि वाणी से परे तो कोई जा नहीं सकते। अभी भी कई लोग वानप्रस्थ लेकर के सब कुछ बच्चों को सौंप करके खुद हरिद्वार में जाकर के छोटी सी कुटिया अपनी बना करके वहां रहते हैं, या ऐसे कहीं तीर्थ स्थानों पर जाकर के रहते हैं। तो बाबा कहे अब तुम समझा सकते हो कि वाणी से परे तो कोई जा नहीं सकते। इसके लिए तो बाप को ही बुलाते हैं कि हे पतित पावन बाबा आओ, हमको पावन बनाकर घर ले चलो।
मुक्तिधाम में आत्माओं का घर है। तुम बच्चों को सतयुग के लिए भी समझाया है, वहां कौन रहते हैं, कैसे वृद्धि होती है। आदमशुमारी का भी किसको पता नहीं है। राम राज्य में आदमशुमारी कितनी होगी, बच्चे आदि कैसे जन्म लेंगे, कुछ भी नहीं समझते हैं। कोई भी विद्वान आचार्य पंडित नहीं जो इस ड्रामा के चक्र को कोई समझा सके। चौरासी लाख का चक्र हो कैसे सकता? कितनी रॉन्ग बातें हैं। बाबा कहे कितनी रॉन्ग बातें बुद्धि में बैठी है, बिल्कुल सूत ही मूंझा हुआ है। बाप समझाते हैं, अभी तुम जानते हो बाप ने कर्म अकर्म विकर्म का सारा राज समझाया है। सतयुग में तुम्हारे कर्म अकर्म हो जाते हैं, वहां कोई बुरा कर्म होता ही नहीं, इसलिए कर्म अकर्म हो जाते हैं। यहाँ मनुष्य जो भी कर्म करते हैं वह विकर्म हो जाते हैं। सतयुग में जो भी कर्म करते अकर्म हो जाते हैं और कलयुग में जो भी कर्म करते हैं मनुष्य विकर्म हो जाते हैं। अभी तुम बच्चे जानते हो हम छोटे बड़े सबकी सारी दुनिया की वानप्रस्थ अवस्था है, सब वाणी से परे जाने वाले हैं। कहते हैं हे पतित पावन आओ, आकर हमको पतित से पावन बनाओ। क्या कहते हैं? हे पतित पावन आओ, हमको आकर पतित से पावन बनाओ। परंतु जब तक पावन नई दुनिया नहीं है, यहाँ पतित दुनिया में पावन तो कोई रह न सके। यह जो भी पतित दुनिया है सब खत्म हो जानी है। तुम जानते हो हमको फिर नई दुनिया में जाना है, कैसे जाएंगे? ये सारी नॉलेज है। यह है नई नॉलेज, नई दुनिया, अमर लोक व पावन दुनिया के लिए। ये नॉलेज है, ये नई दुनिया, अमर लोक, पावन दुनिया के लिए। तुम अभी संगम पर बैठे हो, यह भी जानते हो दूसरे जो भी मनुष्य है ब्राह्मण नहीं है, वह कलयुग में है। हम सब संगम पर है।
जा रहे हैं सतयुग में, बरोबर यह संगम युग है। वह तो है ही स्वर्ग, उनको संगम नहीं कहा जाता। संगम है अभी। यह संगम युग सबसे छोटा है, इसको लीप युग कहा जाता है। बाबा कहे इसको लीप युग कहा जाता है, संगम युग को लीप युग भी कहा जाता है, जिसमें मनुष्य पाप आत्मा से धर्म आत्मा बनते हैं, इसलिए इसको धर्माओ युग भी कहा जाता है। धर्माओ युग है जिसमें मनुष्य पापात्मा से धर्मात्मा बनते हैं। कलयुग में सभी मनुष्य अधर्मी हैं, उसकी भेंट में धर्मात्मा कहा, जहां हम धर्म को अपने आचरण में ले आते हैं। दुनिया में लोग अधर्मी बनते जा रहे हैं, वहां तो सभी धर्मात्मा होते हैं। भक्ति मार्ग का कितना बड़ा प्रभाव है। है अधर्मी मनुष्य कर्म अधर्मी के करते हैं और जाते हैं फिर धर्मात्माओं के पास, क्योंकि बाबा कहे भक्ति मार्ग का कितना बड़ा प्रभाव है। ऐसी पत्थर की मूर्तियां बनाते हैं जो देखने से ही दिल खुश हो जाए, वह है पत्थर पूजा। शिव के मंदिर में कितना दूर दूर जाते हैं पूजा के लिए। शिव का चित्र तो घर में भी रख सकते हैं, फिर इतना दूर दूर क्यों भटकना चाहिए? यह ज्ञान अब बुद्धि में आया है। बाबा कहे अब तुम्हारी बुद्धि में यह ज्ञान आया है, अब तुम्हारी आंखें खुली है, बुद्धि के कपाट खुले हैं। बाप ने नॉलेज दी है। परम पिता परमात्मा इस मनुष्य सृष्टि का बीज रूप ज्ञान का सागर नॉलेजफुल है। आत्मा भी वह नॉलेज धारण करती है। आत्मा ही प्रेसिडेंट आदि बनती है। मनुष्य तो देह अभिमानी होने के कारण देह की ही महिमा करते रहते हैं। अभी तुम समझते हो आत्मा ही सब कुछ करती है। तुम आत्मा चौरासी जन्मों का चक्कर लगाए बिल्कुल ही दुर्गति को पाई हुई हो। अभी हम आत्मा ने बाप को पहचाना है, बाप से वर्षा ले रहे हैं। बाबा को पहचाना है और बाप से वर्षा ले रहे हैं। आत्मा को शरीर तो जरूर धारण करना पड़े, शरीर बिगर आत्माएं कैसे बोले, कैसे सुने? बाप कहते हैं मैं निराकार हूं, मैं भी शरीर का आधार लेता हूं। तुम जानते हो शिव बाबा इस ब्रह्मा तन से हमको सुनाते हैं।
यह बातें तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियां ही समझाते हो। तुमको अब ज्ञान मिला है, ब्रह्मा द्वारा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना होती है। वही बाप राजयोग सिखा रहे हैं। इसमें मूंझने की बात ही नहीं है। इतना सिंपल सीधी बात है कि कैसे परमात्मा बाप आते हैं ब्रह्मा तन के द्वारा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करने और राजयोग उसके लिए सिखा रहे हैं। अब इसमें मूंझने की बात ही नहीं। शिव बाबा हमको समझाते हैं, फिर हम औरों को समझाते हैं। हमको भी सुनाने वाला शिव बाबा ही है। अभी तुम कहेंगे हम पतित से पावन बन रहे हैं। बाप समझाते हैं यह है ही पतित दुनिया, रावण का राज्य है ना। रावण पाप आत्मा बनाते हैं, यह और कोई भी नहीं जानते हैं। भल रावण की एफिजी जलाते हैं, परंतु कुछ भी समझते नहीं है। सीता को रावण ले गया, यह किया। कितनी कथाएं बैठ लिखी है। जब बैठकर सुनते हैं तो कई लोगों के आंखों से पानी निकलने लगता है, रोने लगते हैं। तो बाबा कहे जब बैठकर सुनते हैं तो रो लेते हैं। वह है सब दंत कथाएं। बाबा हमको विकर्माजीत बनाने के लिए समझाते हैं। कहते हैं मामेकम याद करो, कहाँ भी बुद्धि नहीं लगाओ। शिव बाबा ने हमको अपना परिचय दिया है। पतित पावन बाप आकर अपना परिचय देते हैं। अब तुम समझते हो कितना मीठा बाबा है जो हमको स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं। हाँ? कितना मीठा बाबा है जो हमको स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलते बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, कर्म अकर्म और विकर्म की गति को जान श्रेष्ठ कर्म करने हैं। क्योंकि हम सभी जानते हैं सतयुग में अकर्म होते हैं, कलयुग में अधिकतर विकर्म होते हैं। तो अभी हमें कर्म अकर्म विकर्म की गति का ज्ञान प्राप्त हुआ है, इसलिए बाबा कहे श्रेष्ठ कर्म करने हैं।
ज्ञान दान कर धर्मात्मा बनना है। दूसरी पॉइंट, यह वानप्रस्थ अवस्था है। इन अंतिम घड़ियों में पावन बनकर पावन दुनिया में जाना है। पावन बनने का मैसेज सबको देना है। आज का बाबा का मधुर वरदान है, घबराने की डांस छोड़ क्या करना है? सदा खुशी की डांस करने वाले मास्टर नॉलेजफुल भव। घबराने की डांस छोड़ सदा खुशी की डांस करने वाले मास्टर नॉलेजफुल भव। नॉलेज से ही हम अपनी आंतरिक स्थिति को परिवर्तन कर सकते हैं। इसलिए बाबा कहे, जो बच्चे मास्टर नॉलेजफुल है वह कभी घबराने की डांस नहीं कर सकते। सेकंड में सीढ़ी नीचे, सेकंड में ऊपर, अब यह संस्कार चेंज करो तो बहुत फास्ट जाएंगे। घड़ी घड़ी स्थिति को ऊपर नीचे नहीं करो, इसीलिए हमारी गति स्लो हो जाती है। तो बाबा कहे ये संस्कार चेंज करो तो बहुत फास्ट जाएंगे। सिर्फ मिली हुई अथॉरिटी को, नॉलेज को, परिवार के सहयोग को यूज करो। बाप के हाथ में हाथ देकर चलते रहो तो खुशी की डांस करते रहेंगे। घबराने की डांस हो नहीं सकती। लेकिन जब माया का हाथ पकड़ लेते हो तो क्या होता है? जब माया का हाथ पकड़ लेते हो तो वह डांस होती है, घबराने वाली डांस होती है। आज का स्लोगन है, जिनका संकल्प और कर्म महान है वही मास्टर सर्वशक्तिमान है। जिनका संकल्प और कर्म महान है वही मास्टर सर्वशक्तिमान है। क्योंकि महान संकल्प और कर्म की शक्ति होती है, तो इसीलिए बाबा कहे वही सर्वशक्तिमान है। अच्छा, ओम शांति।